आदर्श शिक्षण समिति की ई पाठशाला में आप सभी भैया बहनों का स्वागत एवं हार्दिक अभिनंदन। इससे पहले अपन ने क्रिया पढ़ी थी। आज अपन क्रिया के भेद, उस समय मैंने आपको संस्कृत में क्रिया के भेद बताए थे, जैसे कर्म के आधार पर सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, यानी दो भेद होते हैं। और अकर्मक क्रिया के भी दो भेद हैं, एक कर्मक, द्विकर्मक। संरचना के आधार पर संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया और कृदंत क्रिया। काल के आधार पर भी क्रिया के तीन भाग हैं, भूतकालिक क्रिया, वर्तमानकालिक क्रिया, भविष्यकालिक क्रिया। आज अपन कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भाग हैं वो पढ़ेंगे। सकर्मक, कर्म के आधार पर क्रिया के दो भाग हैं, एक है सकर्मक क्रिया, दूसरा है अकर्मक क्रिया। जैसे इस अभ्यास पुस्तिका में दिया हुआ है कि सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं। जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी कोई भी अपन वाक्य बोलते हैं, उस वाक्य में क्रिया का फल सीधा कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे राम पुस्तक पढ़ता है। इसी तरह अकर्मक क्रिया, जिस वाक्य में क्रिया का फल, जिस वाक्य में क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे मोहन खेलता है। अब मोहन खेलता है, इसमें अपने पता नहीं लग रहा मोहन क्या खेल रहा है, तो इसलिए ये अकर्मक क्रिया है। तो इस प्रकार के कुछ इस पाठ्य, अपनी जो पाठ्य पुस्तक है हिंदी रचना की, उसमें कुछ वाक्य दिए हुए हैं। पहला वाक्य है कि राम जाता है, राम विद्यालय जाता है, राम पढ़ता है, वह पुस्तक पढ़ता है, वह लिखता है, वह निबंध लिखता है। वाक्य क को पढ़कर क्या आप बता सकते हैं कि राम कहाँ जाता है? वाक्य क्या है, राम जाता है। इस वाक्य में अपने को किसी प्रकार का पता नहीं लगता है अब कहाँ जाता है, तो इसमें आएगा नहीं। वाक्य ग को पढ़कर बताइए कि राम क्या पढ़ता है? राम पढ़ता है, इसमें भी हमारे को पता नहीं लग रहा है। इसी प्रकार वाक्य ड़ के अनुसार बताया जा सकता है कि वह क्या लिखता है। वह लिखता है, इसमें भी कोई पता नहीं लगता, इसलिए नहीं आएगा। वाक्य आप वाक्य ख को पढ़कर बता सकते हैं कि राम कहाँ जाता है। और वाक्य ख राम विद्यालय जाता है, इसमें स्पष्ट लग रहा है राम विद्यालय जाता है। और इसी प्रकार वाक्य पाँच घ को पढ़कर बताइए कि वह क्या पढ़ता है। तो इसमें राम क्या वह पुस्तक पढ़ता है, अपने को पता लग रहा है वह पुस्तक पढ़ता है। वाक्य च को पढ़कर बताइए कि वह क्या लिखता है, वह निबंध लिखता है। अब तीन तरह के वाक्य हैं, वैसे राम जाता है, राम पढ़ता है, वह लिखता है। ये तीनों वाक्य अकर्मक क्रिया के हैं, इसलिए अपने को इसमें फल सीधा कर्ता पर पड़ रहा है, इसलिए अपने को पता नहीं चल रहा वो कहाँ जाता है, क्या पढ़ता है, क्या लिखता है, इसलिए ये अकर्मक क्रियाएं हैं। इसी प्रकार वाक्य ख, घ और च में क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है। जैसे राम विद्यालय जाता है, वह पुस्तक पढ़ता है, वह निबंध पढ़ता है। ये तीनों के वाक्य सकर्मक क्रिया के, जिसमें हमारे को पता लग रहा है क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, यानी क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ रहा है, इसलिए हमारे को पता लग रहा है वो कहाँ जाए। जैसे राम विद्यालय जाता है, राम जाता है इस वाक्य में पता नहीं लग रहा है, इसलिए अकर्मक क्रिया है। राम विद्यालय जाता है, इसमें पता लग रहा है वो विद्यालय जाता है। वह पुस्तक पढ़ता है, वह निबंध लिखता है। ये जो तीनों वाक्य हैं ये सकर्मक क्रिया के हैं। ठीक है। इसी प्रकार ये नीचे अभ्यास सोलह में गृह कार्य दिया हुआ है। जिस क्रिया का फल कर्ता पर पड़े, यदि क्रिया का फल कर्ता पर पड़े तो कौन सी क्रिया होगी? यानी अपन ने इससे पहले समझा कि क्रिया का फल जब कर्ता पर पड़ता है तो वो क्रिया अकर्मक होती है, तो इसका उत्तर ये होगा। दूसरा प्रश्न है, यहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है वहाँ कौन सी क्रिया होती है? यानी जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है वह क्रिया सकर्मक होती है। प्रश्न एक व दो के उत्तर पढ़कर बताइए कि क्रिया के कितने भेद हैं, यानी क्रिया के दो भेद हैं।
कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं। एक है, ठीक है, दो भेद हैं, एक है सकर्मक क्रिया, दूसरी है अकर्मक क्रिया। यहाँ अपने क्रिया के भेदों के संबंधित चार चार वाक्य लिखने हैं। पहला है अकर्मक क्रिया से संबंधित चार वाक्य। मोहन खेलता है, राधा पीती है, श्याम खाता है, राम सुनाता है। इसी प्रकार सकर्मक क्रिया के चार वाक्य। मोहन हॉकी खेलता है, राधा दूध पीती है, श्याम आम खाता है, राम कविता सुनाता है। इसी प्रकार वाक्य के सामने क्रिया भेदों का नाम लिखना है। इसमें जैसे सीता खाती है, अपन ने पढ़ा था सीता खाती है, इसमें क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है, इसलिए ये अकर्मक क्रिया हुई। वह फल खाती है, ये सकर्मक क्रिया है, क्योंकि इसमें क्रिया का फल, क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ रहा है, इसलिए ये सकर्मक क्रिया है। कवि पढ़ता है तो इसमें कर्ता का फल, क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है, इसलिए ये अकर्मक क्रिया है। कवि किताब पढ़ता है, इसमें क्रिया का फल कर्म पर पड़ रहा है, इसलिए ये सकर्मक क्रिया है। लेखक कहानी लिखता है, ये सकर्मक क्रिया है, क्योंकि इसमें क्रिया का फल कर्म पर पड़ रहा है। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं? प्रश्न क्रमांक एक, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं, नाम लिखिए। यानी क्रिया के दो भेद हैं, एक है सकर्मक क्रिया, दूसरा है अकर्मक क्रिया। प्रश्न क्रमांक दो, सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं, परिभाषा लिखिए। जहाँ क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे विनोद कबड्डी खेलता है, इसमें क्रिया का फल कर्म पर पड़ रहा है इस वाक्य में। अकर्मक क्रिया किसे कहते हैं, परिभाषा लिखिए। जिस वाक्य में क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे राधिका पढ़ती है, इस वाक्य में क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है, इसलिए ये अकर्मक क्रिया है। अकर्मक क्रिया के कितने भेद हैं? अकर्मक क्रिया के उनके नाम लिखिए। उनके दो भेद हैं, एक कर्मक, द्विकर्मक। धन्यवाद।